नमस्कार साथियों, वंदे मातरम। बात करेंगे दोस्तों चिकित्सा विभाग की आठ बड़ी भर्तियों को के बारे में। इस वीडियो में काफ़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। दोस्तों आप सभी को पता होगा कि आज जो है चिकित्सा विभाग की एक अहम बैठक जो है आयोजित की गई थी। उसमें जो है चिकित्सा मंत्री श्री गजेंद्र सिंह खींवसर स्वास्थ्य भवन पहुंचे और विभाग के जो वरिष्ठ अधिकारियों के साथ उनकी जो है वार्ता हुई, तो उसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। इसी के अलावा दोस्तों आपको पता होगा कि भर्तियों को लेकर जो है एससीएस जो मैडम है सुप्रा सिंह का क्या कुछ कहना है, उसके बारे में भी इस वीडियो में चर्चा करेंगे। और चिकित्सा मंत्री का क्या कुछ जवाब है जब nursing संघर्ष समिति के द्वारा जो है उनसे वार्ता की गई भर्तियों के बारे में, तो चिकित्सा मंत्री का क्या कुछ जवाब रहा। इसके अलावा दोस्तों काफ़ी कुछ ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनका नंबर नहीं आ रहा है, वो भर्ती को कैंसिल करवाने में लगे हुए हैं और काफ़ी ऐसे अभ्यर्थी हैं जो भर्ती को जो है रद्द करवा करके नए सिरे से करवाने की मांग कर रहे हैं। सबको अपना अपना जो है अधिकार है। nursing officer भर्ती दो हज़ार तेईस को जो है नए सिरे से करवाने को लेकर के जो है सीएम से जो है इन्होंने वार्ता की है। इसी को लेकर के इस वीडियो में दोस्तों हम चर्चा करेंगे। तो इसी के अलावा दोस्तों बताना चाहेंगे आप सभी को कि फर्जी पंजीकरण के मामले भी सामने आए हैं, तो उसके बाद जो है भर्ती पर कई सवाल भी उठने लगे हैं। तो क्या कुछ मामला है इन सभी के बारे में इस वीडियो में दोस्तों चर्चा करने वाले हैं डिटेल में। और भर्तियां तो दोस्तों कैंसिल नहीं होगी, ये तो मैं कंफर्म आपको बता देता हूं। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं क्या कुछ अपडेट है। सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पे जो है संघर्ष समिति की जो है पूरी टीम यहाँ पे मौजूद है और सबके जो चहेते जो चेहरे हैं आप सभी को पता होगा। इस गोले में जो है सिया राम जी डोडवारिया, इनका संघर्ष ही इन भर्तियों को पूरा करवा सकता है, आपको नियुक्ति दिला सकता है। यहाँ पे जो है राजस्थान के नए जो चिकित्सा मंत्री बनाए गए हैं श्री गजेंद्र सिंह जी खींवसर को जो है इन्होंने ए, स्वागत किया, उनको पुष्प जो है इनको जो है गुलदस्ता जो है इनको दिया गया और ये अपनी भर्तियों के बारे में जो है इनसे पूर्ण करवाने की जो है इनकी मांग की गई है और इनसे जो है चर्चा की गई है। क्या कुछ वार्ता हुई इसके बारे में दोस्तों क्या कुछ कहना है सिया राम जी डोडवाड़िया का, ये कुछ तस्वीरें हैं दोस्तों, आप देख सकते हो। यहाँ पे दोस्तों सिया राम जी डोडवाड़िया ने कहा है कि साथियों, आज सुबह माननीय चिकित्सा एवं स्वास्थ्य मंत्री श्री गजेंद्र सिंह खींवसर जी से उनके निवास पर माला व गुलदस्ता भेंट कर स्वागत किया गया। साथ ही nursing एवं पैरामेडिकल स्टाफ को जल्द नियुक्ति की मांग रखी गई। मंत्री जी ने विश्वास दिलाया कि जल्द आपका कार्य जो है पूरा करवाया जाएगा। ये कहना है चिकित्सा मंत्री जी का कि जल्द ही आपका जो है कार्य पूरा करवाया जाएगा। उन्होंने विश्वास दिलाया है, उन्होंने आश्वासन दिया है कि आपका कार्य जल्द ही पूरा किया जाएगा। आज साथ में जो है प्रदेश संयोजक शंकर जी गुर्जर, रिंकू मीणा जी, देवेश शर्मा जी, किशन पारिक जी, के के रावल जी, भवानी सिंह जी व समस्त मेट्रो व संविदा स्टाफ जो है मौजूद रहे। सिया राम जी डोडवाड़िया प्रदेश अध्यक्ष राजस्थान नर्सेज भर्ती 2023 संघर्ष समिति। तो दोस्तों आज जो है सुबह जो है चिकित्सा मंत्री जी से उन्होंने जो है वार्ता की और वार्ता में उन्होंने जो है आश्वासन दिलाया कि जल्द से जल्द आपको जो है नियुक्ति दी जाएगी और आपकी भर्तियां जो है समय पे पूरी की जाएगी। इसी के अलावा दोस्तों अगली बड़ी खबर की अगर बात करें तो ये जो है संघर्ष समिति ने जो है चिकित्सा मंत्री जी को ज्ञापन दिया था। इसमें जो है पदस्थापन सूची जल्द से जल्द जारी करने की इन्होंने मांग की थी। अगली बड़ी खबर की अगर दोस्तों हम बात करें तो यहाँ पे जो है सियाराम जी डोडवाड़िया और इनकी पूरी टीम यहाँ जो है इन्होंने जो है स्वागत किया है नए साल की जो शुरुआत के साथ जो है इन भर्तियों को पूरा करवाने के लिए जो है एससीएस जो मैडम है शुभ्रा सिंह जी को जो है इनसे वार्ता की गई और इनका स्वागत किया गया दोस्तों। तो बात की गई इन भर्तियों के बारे में, तो क्या कुछ चर्चा हुई उसके बारे में जो है सियाराम जी डोडवाड़े का क्या कुछ कहना है यहाँ पे आप देख सकते हो। साथ ही आज सुबह स्वास्थ्य विभाग में मंत्री जी की मीटिंग से पहले एससीएस मैडम श्रीमती शुभ्रा सिंह जी से मिलकर नए साल की शुभकामनाएं इनको जो है प्रेषित की गई। साथ ही nursing एवं पैरामेडिकल स्टाफ को जल्द नियुक्ति दिए जाने की इनको मांग रखी गई और मैडम जी का जवाब था कि बहुत अच्छा रहा साथियों, मस्त रहो, उनका मन भर्ती को जल्द पूरी करवाने का है। तो दोस्तों ये जो है मैडम का जवाब भी बहुत ही अच्छा रहा कि साथियों मस्त रहो, आपकी भर्ती जो है पूर्ण होगी और जल्द पूरी करवाने की कोशिश स्वयं जो है मैडम जो है सुप्रा सिंह जी वो स्वयं भी यही चाहते हैं। आज साथ में प्रदेश संयोजक शंकर जी गुर्जर और उनकी पूरी टीम वहां पे मौजूद थी। सियाराम जी डोडवाड़िया प्रदेश अध्यक्ष राजस्थान नर्सेज भर्ती 2023 संघर्ष समिति। इसी खबर के साथ आप देख सकते हो सच बेधड़क के अंतर्गत चाकसू से ये खबर जो है जो है खबर जो है मंत्री गजेंद्र सिंह के आवास पर की मुलाकात। राजस्थान नर्सेज एसोसिएशन प्रदेशाध्यक्ष खुशीराम मीणा के नेतृत्व में की मुलाकात। गजेंद्र सिंह खिसवर खींवसर के मंत्री बनने पर दी बधाई। प्रक्रियाधीन नर्सेज भर्ती 2023 से में नियुक्ति देने की रखी मांग। नर्सेज एसोसिएशन प्रदेश महासचिव सुरेंद्र गुर्जर ने दी जानकारी। तो दोस्तों आप देख सकते हो लगातार भर्तियों को जल्द पूरा करवाने की जो है कोशिश की जा रही है। और आप सभी को पता होगा दोस्तों आज जो है चिकित्सा विभाग की जो है बैठक थी, तो बैठक जो है दोस्तों सुबह 11 बजे से थी। उसमें चिकित्सा मंत्री श्री गजेंद्र सिंह खींवसर स्वास्थ्य भवन पहुंचे थे और विभाग के जो वरिष्ठ अधिकारियों के साथ उन्होंने चर्चा की थी। यहाँ पे आप देख सकते हो चिकित्सा मंत्री श्री गजेंद्र सिंह स्वास्थ्य भवन पहुंचे और विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ चर्चा की। कहा स्वास्थ्य जनसेवा से जुड़ा हुआ महत्वपूर्ण विभाग है, सभी अधिकारी व कार्मिक मानवीय एवं संवेदनशील अप्रोच के साथ काम करते हुए स्वस्थ एवं समृद्ध राजस्थान का संकल्प साकार करे। तो दोस्तों चिकित्सा मंत्री जी ने जो है कहा कि जो है जन सेवा से जुड़ा हुआ ये महत्वपूर्ण विभाग है। चिकित्सा विभाग जो है जन सेवा से जुड़ा हुआ सबसे महत्वपूर्ण विभाग है। जितने भी जो अधिकारी कार्मिक के जो मानवीय एवं संवेदनशील अप्रोच के साथ अपना कार्य करें और काफ़ी कुछ जो है वार्तालाप हुई, तो उसके बारे में भी हम आपको डिटेल में जो है जैसे ही कोई अपडेट होगा तो हम वीडियो के माध्यम से जानकारी देंगे। ये मैडम ये और यहाँ पे जो है चिकित्सा मंत्री जी और पूरी जो टीम यहाँ पे जो है वरिष्ठ अधिकारी जो है यहाँ पे मौजूद रहे। दोस्तों इसी के अलावा दोस्तों अगली बड़ी खबर की अगर बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो जयपुर से ये बड़ी खबर है आठ एक दो हज़ार चौबीस दैनिक भास्कर में nursing officer भर्ती 2023 को नए सिरे से करवाने की मांग मुख्यमंत्री को जो है ज्ञापन सौंपा। ये तस्वीरें आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, ये तस्वीरें जो है बयां करती है, क्या कुछ ये तस्वीरें बयां करती है। यहाँ पे जो है ये साथी लोग ये चाहते हैं कि nursing_officer भर्ती जो है नए सिरे से हो और इनकी यही मांग है। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो, राजस्थान बेरोजगार नर्सेज संघर्ष समिति के प्रतिनिधि मंडल ने मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा को nursing_officer भर्ती 2023 को नए सिरे से करवाने की मांग को लेकर ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में बताया कि पूर्व सरकार ने nursing_officer भर्ती 2023 में सत्तासी सौ पचास पदों पर भर्ती निकाली गई। उक्त भर्ती प्रक्रिया संदेह के घेरे में है। इसी के कारण दोस्तों इन्होंने जो है नए तरीके से भर्ती, जिसकी वजह से 100 दिन का अनुभव भी 1000 दिन के अनुभव पर भारी पड़ा। 800 से ज़्यादा केस उच्च न्यायालय में nursing भर्ती 2023 की अनियमितताओं को लेकर चल रहे हैं। ये जो है इन्होंने कहा है सीएम साहब को, और नए सिरे से जो है इन भर्तियों को करवाने की मांग की जा रही है। तो मैं इन साथियों से अपील करूंगा कि इन भर्तियों को पूरा हो जाने दीजिए। आने वाली जो भर्तियां हैं उनको लिखित प्रयास परीक्षा से आप करवा लें, चाहे कुछ भी हो, लेकिन ये काफ़ी हद तक ये भर्तियां पूर्ण हो चुकी है। बस इनकी जो है फाइनल सूची आना बाकी है, तो आप ऐसा ना करें। और ये भी आपके साथी लोग हैं और देखो सबका अपना अपना अधिकार है। अगर नए सिरे से करवाना चाहते हैं तो दोस्तों देखते हैं आगे क्या कुछ फैसला रहता है इन भर्तियों के बारे में। जैसे ही कोई अपडेट होगा तो हम आपके लिए वीडियो के माध्यम से जानकारी देंगे। इसी के अलावा दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो आप, फर्जी पंजीकरण के मामले सामने आने के बाद 2018 की भर्ती पर उठे सवाल। यहाँ पे आप देख सकते हो, भाजपा लिखित परीक्षा से निकाली भर्ती, कांग्रेस मेरिट के आधार पर निकाली गई भर्ती। 2012 में परीक्षा से हुई थी भर्ती और अब चाहते हैं कि अब दोबारा से जो है भर्ती लिखित परीक्षा से निकाली जाए। यहाँ पे आप देख सकते हो, संविदा भर्ती लिखित परीक्षा के आधार पर पिछले कई समय से राजस्थान nursing nursing_officer की स्थायी भर्ती लिखित परीक्षा की बजाय nursing डिग्री में प्राप्ति प्रतिशत के अंकों के आधार पर होती आ रही है। इससे बड़ी समस्या यह सामने आ रही है कि यदि कोई अनुभवी अभ्यर्थी कॉलेज डिग्री में अच्छे प्रतिशत नहीं ला पाया तो उसके लिए सरकारी नौकरी पाना मुश्किल है। भर्ती लिखित परीक्षा के माध्यम से होने पर अभ्यर्थी के पास सरकारी नौकरी पाने का एक मौका रहता है। वर्तमान में nursing_officer भर्ती 2023 भी प्रतिशत अंकों के आधार पर कराई गई, जबकि फरवरी 2023 में प्रस्तावित संविदा भर्ती लिखित परीक्षा के आधार पर की जा रही है। तो दोस्तों ये कुछ अपडेट थी चिकित्सा विभाग की। और इसी के अलावा दोस्तों चिकित्सा विभाग की हर एक अपडेट आपको दोस्तों रोजाना 1 या 2 बजे के आसपास जो है देखने को मिलेगी। समय अभाव के कारण दोस्तों रोजाना आपको वीडियो 1 या 2 बजे ही मिल पाएगा। तो आप भी दोस्तों चैनल से जुड़े रहिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिए। इसी के अलावा दोस्तों आप हमारे व्हाट्सअप और टेलीग्राम ग्रुप को जो है ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारी थी दोस्तों लगातार हम इन भर्तियों से संबंधित जानकारी आपको प्रोवाइड करवाते रहते हैं दोस्तों। तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जुड़े रहिए चैनल से दोस्तों। मिलते हैं एक और नए अपडेट के साथ ही। जय हिंद, जय भारत।